Hello everyone, welcome to reeAcademy. So इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं SSC IMD के लिए Current Affairs के लिए आपको कौन सा रिसोर्स यूज़ करना है। एक ही रिसोर्स, एक ही बुकलेट बताऊंगा, हर महीने के लिए नहीं, पूरे साल के लिए सिर्फ एक बुक बताऊंगा। और उस बुक से आपके सारे क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन आपके एसएससी के एग्जाम में, आईएमडी के एग्जाम में आएंगे Current Affairs से, सारे ही क्वेश्चन आपके उसी बुक से हो जाएंगे। अदर किसी बुक पे रिलाई करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही इस सेक्शन के लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। उसी एक बुक को आपने एग्जाम तक दो से तीन बार पूरा रीड कर लेना है, उसी में आप अच्छा क्वेश्चन गेस करके या याद करके आप स्कोर कर लोगे। फॉर एग्जाम्पल, मैंने प्रीवियस ईयर के जो सेक्शन थे Current Affairs के, उनके सारे क्वेश्चन को एनालाइज करके आपके सामने यहाँ पे सात आठ क्वेश्चन मैंने लिखे हुए हैं, ताकि आप भी समझ पाओ कि किस तरह के क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, the National Institution of Transforming India NITI Aayog launch national nutritional strategy aimed at. तो जो नेशनल न्यूट्रिशन स्ट्रेटेजी जो नीति आयोग ने लॉन्च किया था उसका एम क्या था? यहाँ पे ऑप्शन और यहाँ पे आपका राइट आंसर भी है। सारी क्वेश्चन को मैं डिटेल में पढ़ूंगा नहीं क्योंकि पुराने क्वेश्चन है तो उसका कोई यूज नहीं है। बस आपको ये यहाँ पे देखना है कि क्वेश्चन किस तरीके के पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है उसमें आपने देखा कि गवर्नमेंट का ही डाटा है और वन लाइनर क्वेश्चन है, ठीक है, वन लाइनर क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम देखते हैं यहाँ पे, सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पे, what is the name of world's biggest and powerful nuclear ice breaker ship launched by Russia? अब ये भी एक वन लाइनर क्वेश्चन है कि रशिया ने जो आइस ब्रेकर शिप लॉन्च किया था उसका नाम क्या था? तो ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने है और राइट आंसर है इसका सिबिर। थर्ड क्वेश्चन था who won men single title. देखिए यहाँ पे था आपका पहला क्वेश्चन था नेशनल, सेकंड क्वेश्चन था आपका इंटरनेशनल, क्या चल रहा है। थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पे आपका यूएस ओपन टेनिस का स्पोर्ट्स सेक्शन का, ठीक है। इसके बाद के क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ये एक पूरे ही आपका जो हुआ था एग्जाम, तो तीन दिन एग्जाम हुआ था दोनों ही शिफ्टों में, तो ये एक शिफ्ट का है, बाईस तारीख का शिफ्ट का ये क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन है स्पोर्ट्स के ऊपर। फिफ्थ क्वेश्चन है India and its neighbouring country are counting. देखिए यहाँ पे इंडिया और जो नेबरिंग कंट्री का है यानी कि अदर कंट्री का है, उसके बीच में क्या कुछ चल रहा है, कोई समिट है, कोई एग्रीमेंट है, कोई इवेंट हो रहा है, तो वो चीज़ें, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन, Carnatic vocalist T M Krishnan won thirtieth Indira Gandhi award. तो मतलब कि यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन जो है वो अवार्ड सेक्शन से है, ठीक है, एक क्वेश्चन जो है वो आपका अवार्ड सेक्शन से है। नेक्स्ट देखिए, what is the rank of India India in World Bank's ease of doing business. हालांकि ये रैंक जो है रिपोर्ट जो है ये अब बंद हो गया है ना, लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन जो है आपका रैंक से, ठीक है, तो रैंक पूछ रहा है, अवार्ड पूछ रहा है, स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछ रहा है। फिर Union Government of India has launched a project to ensure conservation of Himalayan ecosystem. यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक प्रोजेक्ट था कि हिमालयन इकोसिस्टम को कंजर्व करना है, उसका नाम क्या था, तो सिक्योर था उसका नाम। तो क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें यहाँ पे ये एनालाइज करना है कि क्वेश्चन, वो सारे क्वेश्चन जो कि SSC IMD exam में पूछे जाएंगे, क्या मैं जो बुक आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, जो बुक बताने वाला हूँ, उससे सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे या नहीं होंगे, तो ये क्वेश्चन भी आपका मिल जाएगा। फिर है commemorative coin of rupees hundred and ten denomination was released on एक सौ एकवां जन्मदिन जो था डॉक्टर एम एस सुब्बालक्ष्मी का, उनके जन्मदिन पे। तो यहाँ पे बताना है कि एम एस सुब्बालक्ष्मी कौन थे, तो ये कर्नाटिक म्यूजिशियन थे, ठीक है, कर्नाटिक म्यूजिशियन थे। तो ये क्वेश्चन देखिए आपने, ये भी क्वेश्चन अवार्ड का ही था आपका एक तरीके का, और सिक्के जारी किए थे, तो ये क्वेश्चन भी आपको उसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन हमने यहाँ पे देखा कि जो जनरल एग्जाम का होता है वन लाइनर क्वेश्चन, वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। अब जो स्टूडेंट एसएससी एग्जाम की तैयारी करते हैं या कुछ जो बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे या जो टेक्निकल एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, उनके जो करंट अफेयर के रिसोर्सेज होते हैं वो काफ़ी अलग अलग होते हैं, है ना। बैंक वाले जो है वो मंथली जो करंट अफेयर है उससे प्रेफर करते हैं ज़्यादातर, वो ऑनलाइन कोचिंग्स के जो अड्डा वगैरह के है उनके रिसोर्सेज बिकते हैं, और कुछ मैक्सिमम ऑनलाइन वालों का ही रिसोर्स यहाँ पे चलता है बैंकिंग वगैरह में। एसएससी वाले भी क्या करते हैं, जो बुकलेट्स वगैरह आती है कोचिंग वगैरह की या प्रतियोगिता दर्पण वगैरह पढ़ते हैं, इतनी मोटी मोटी किताब। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपके जो भी क्वेश्चन है, जो भी इस एग्जाम में आने वाले हैं, वो सारे क्वेश्चन आपके इस बुक से कवर हो जाएंगे। तो कौन सी बुक है ये? स्पीडी पब्लिकेशन की बुक है, ठीक है। हमेशा आती रहती है, हर दो महीने पे आते ही रहते हैं ये बुक। लेकिन आप अभी मार्केट में कंपाइलेशन, जो वन ईयर कंपाइलेशन है वो अवेलेबल है, तो वो जाके आप बाय कर सकते हो। इसमें क्या है, आपको जो मंथली है, जैसे कि जून, जुलाई, अगस्त, तो मंथ के जो वन लाइनर क्वेश्चन होंगे वो तो मिलेंगे ही। उसके अलावा चार्ट फॉर्म में, ठीक है, मतलब चीज़ों को अलग से फिल्टर करके सारे एक्सरसाइज, सारे समिट, सारे इवेंट, सारे स्पोर्ट्स, इस तरीके से चीज़ें भी अलग से मिलेंगी। और फिर लगभग बाईस सौ या हमेशा ये चेंज होते रहते हैं, लगभग दो हज़ार तीन हज़ार एमसीक्यू क्वेश्चन भी मिलेगा। तो अगर आपने सिर्फ ये बुक को दो बार पढ़ लिया, तीन बार पढ़ लिया एग्जाम तक, तो आपका करंट अफेयर का जो आठ क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, जितने क्वेश्चन आएंगे वो सारे ही क्वेश्चन आपका इस बुक से Cover हो जाएगा। इसलिए मैं आपको यहाँ पे इस बुक का जो कंटेंट पेज है वो भी दिखा देता हूँ ताकि चीज़ें आपके लिए Cover हो जाए। तो कौन क्या, मतलब आज के टाइम में कौन प्रेसिडेंट है, कौन सॉलिसिटर जनरल है, कौन कैग है, सारी चीज़ें हैं। जो मिनिस्ट्रीज है वो है सारी राज्य की राजधानी, राज्यपाल और मुख्यमंत्री। तो राज्यपाल कई बार पूछता है। फिर विश्व में कौन क्या और कहाँ, मतलब किस कंट्री में नए प्रेसिडेंट वगैरह, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। अंतर्राष्ट्रीय संगठन कौन, जैसे डब्ल्यूटीओ का, यूनाइटेड नेशन का, ठीक है, तो इस सब का आपका ऑर्गेनाइजेशन कहाँ है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसके डायरेक्टर जनरल कौन है, इसके सेक्रेटरी अभी कौन है, ये सारी चीज़ें एक लिस्ट के फॉर्म में आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। फिर भारत की जो जनगणना है, इससे क्वेश्चन आया हुआ है, आप चेक कर लेना, इससे क्वेश्चन आए हुए हैं, तो ये भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। फिर विधानसभा या कोई लेटेस्ट इलेक्शन हुआ हो, सबसे इंपॉर्टेंट आपका आर्थिक समीक्षा यानी कि इकोनॉमिक सर्वे और बजट, बजट वगैरह से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये नोबेल पुरस्कार ये अभी हाल में ही इसी मंथ अक्टूबर में रिलीज हुए हैं, बुकर पुरस्कार वगैरह भी रिलीज हुए हैं, तो वो सारे ही पुरस्कार की लिस्ट आपको इसमें मिल जाएंगी। और जो नहीं मिलेंगी उसके लिए आपको खुद से एक महीने का क्या, देखिए क्या है कि ऑनलाइन एग्जाम है, और ऑनलाइन एग्जाम में क्या है कि क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम से दो दिन, तीन दिन, चार दिन पहले तक के भी हो सकते हैं। तो आपको Current Affairs हमेशा, मतलब दिसंबर में एग्जाम है तो दिसंबर मंथ तक का आपको पढ़ना पड़ेगा। और ये बुक जो होगी ये अक्टूबर नवंबर तक का आएगी और दिसंबर तक का आपको खुद से Cover करना पड़ेगा। तो भी मैं बताता हूँ कैसे करना। फिर नीति आयोग और जीएसटी वगैरह, गवर्नमेंट योजनाएं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साइंस टैक्स से जो क्वेश्चन है, पुरस्कार सम्मान हमारे एग्जाम में पूछे भी गए हैं, देखिए पदक और सम्मान दिए गए थे। स्पोर्ट्स सेक्शन के क्वेश्चन आते हैं, मैंने दिखाया ऊपर, और यहाँ पे मिल जाएंगी। नए बुक, महत्वपूर्ण दिवस, इवेंट, समिट वगैरह, यहाँ पे आपको एक पूरा लिस्ट मिल जाएगा। तो ये जो बुक है ये कंप्लीट पैकेज है। क्वेश्चन देखिए यहाँ पे छिहत्तर पेज, ओनली सेवेंटी सिक्स पेज, इसके बाद एमसीक्यू वगैरह होंगे, लेकिन हंड्रेड पेज में आपका पूरे साल का यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अगर आप मंथली किसी का बाय करोगे तो डेढ़ सौ पेज सिर्फ एक मंथ में होगा, वो वेस्ट ऑफ टाइम है पढ़ना, कम पढ़ के आप अच्छा स्कोर कर सकते हो इस किताब से, ठीक है। इसके अलावा सेफ्टी के लिए और सिक्योरिटी के आप क्या कर सकते हो, देखिए ये आपको एक बुक, ये बुक काफ़ी है, इससे ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप जाओ प्रैक्टिस करना चाहते हो एमसीक्यू के फॉर्म पे, देखिए मैं भी करवाऊंगा आपको, क्वेश्चन भी करवाऊंगा और ये सारी लिस्ट वगैरह भी जो इंपॉर्टेंट है वो भी करवाऊंगा अपडेट कर करके। और एमसीक्यू के लिए क्या कर सकते हो आप लोग, जीके टुडे बेस्ट सोर्स है, इसके एमसीक्यू प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है, या डेली करंट अफेयर के लिए, ठीक है, जब दिसंबर मंथ आएगा तब उसके लिए आप कर सकते हो। डेली करंट अफेयर के लिए आप कोई भी यूट्यूब पे एक चैनल जो कि डेली कहाँ से इंडियन एक्सप्रेस या द हिंदू वगैरह को जो कवर करता हो, उस चैनल का आप क्या करो, डेली करंट अफेयर का वीडियो देख सकते हो। कम से कम दिसंबर मंथ का जरूर देखना, ठीक है, क्योंकि आपके पास वो बुक के फॉर्म में नहीं होगा उस मंथ का करंट अफेयर, तो दिसंबर मंथ का जरूर देखना। मंथली करंट अफेयर आप क्या करो, एम जीके टुडे के ऊपर जनवरी फरवरी से लेकर दिसंबर तक एक मंथ में 50 एमसीक्यू डालते हैं ये, तो इनके सारे ही क्वेश्चन, और मैं इन सब में भी से फिल्टर करके आपके लिए लेके आऊंगा, लेकिन आप खुद से प्रैक्टिस करो, सारे ही क्वेश्चन आप बस पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो, लेकिन सारे ही क्वेश्चन एक बार जरूर अटेम्प्ट करो। ये बुक काफ़ी है, इसके अलावा आप ये फॉलो कर सकते हैं और ये इतना काफ़ी है आपके एग्जाम में करंट अफेयर के सेक्शन को पूरा करने के लिए। तो ये वीडियो था आपके लिए। देखिए मैं बहुत कम और सटीक बात यहाँ पे बोल रहा हूँ, ज़्यादा यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, मोर देन इनफ है ये। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, थैंक यू।